Welcome to Maths Coco. In this video class eight mathematics chapter two linear equation in one variable का एक्सरसाइज 2.2 को सॉल्व करेंगे। देखिए, ये बहुत ही आसान एक्सरसाइज है और इससे पहले वाले क्लास में हम लोग 2.1 को भी बहुत ही अच्छे से रीड किया था और सारे क्वेश्चन आप लोग को समझ में भी आ गया था। अब मैं आज की क्लास में 2.2 को सारे क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा बहुत ही इजी मेथड से। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोला है, पहले हेडिंग पढ़ लो। Solve the following linear equation. ये लीनियर इक्वेशन है, इनको सॉल्व करना है। फर्स्ट है कि x by two minus one by five equal to x by three plus one by four. आइए इस क्वेश्चन को मैंने पहले से लिख रखा है, ठीक है, ध्यान से इसको देखो, सारे आसान क्वेश्चन है। ओके, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का सबसे आसान मेथड क्या है भाई? तो सबसे पहले जो इक्वेशन है ना उनको एक बार राइट कर लो। क्या है, x by two minus one by five equal to x by three plus one by four. Okay, अब देखो जो हमारा एक्स है ना उनको एक साथ करेंगे। ये देखो पहले तो बीच में जब इक्वल का साइन रहता है उसको यहाँ पर इम्प्लाइड का साइन लगा दिया करेंगे, ठीक है। और आपको मैंने क्या पढ़ाया था कि जो एक साथ रहेगा, मतलब जो एक जैसा रहेगा उनको एक साथ करना होगा। ये एक्स है और ये एक्स है, लेकिन इक्वल की साइड है ना, तो इनको इधर लेकर आ जाएंगे। पहले एक्स बाई टू है तो मैं इसको लिख लेता हूँ कि एक्स बाई टू, और ये प्लस है ना, इक्वल के साइड आएगा तो क्या होगा, minus x by three equal to, ये वन बाई फोर है तो वन बाई फोर, और ये माइनस है, इक्वल के साइड जाएगा तो प्लस हो जाएगा वन बाई फाइव। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी को। अब यहाँ से देखो टू और थ्री का एलसीएम क्या होगा, टू और थ्री का एलसीएम सिक्स हो जाएगा। इनको डिवाइड करेंगे, डिवाइड करेंगे टू थ्री या सिक्स, थ्री और एक्स से करेंगे तो ये होगा थ्री एक्स माइनस, इसको करेंगे टू टाइम्स टू और एक्स से करेंगे two x equal to four और फाइव का एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी। इसको डिवाइड करेंगे फाइव टाइम्स फाइव और वन से कर देंगे तो ये फाइव प्लस, इसको डिवाइड करेंगे फोर टाइम्स फोर और वन से कर देंगे तो फोर होगा, ठीक है। आगे बढ़ो, थ्री एक्स में से टू एक्स जाएगा, ये आ जाएगा x by six equal to five और four nine by twenty. Okay, अब देखो दोनों डिवाइड में है ना, तो इसको क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं। ये वाला इसके साथ मल्टीपल और ये वाला इसके साथ मल्टीपल करेगा। तो यहाँ से देखो ट्वेंटी और एक्स से करेंगे तो ट्वेंटी एक्स हो गया इक्वल टू सिक्स और नाइन से करेंगे फाइव सिक्स या फिफ्टी फोर। ओके, यहाँ से एक्स इक्वल टू करेंगे तो ये फिफ्टी फोर है, और आपको पता है कि एक्स में जो मल्टीपल करता है इक्वल के साइड जाएगा तो डिवाइड कर देगा, ये आ गया फिफ्टी फोर बाई ट्वेंटी। ये आपका क्या हो गया आंसर। यदि आप चाह रहे हो कि इसको और सिंपलेस्ट फॉर्म में कर दे तो कर सकते हो। कैसे? तो इसको टू से डिवाइड कर दो, टू से टू को टू से इसमें डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी सेवन टाइम्स में डिवाइड हो जाएगा। इसको करेंगे तो टेन टाइम्स में हो जाएगा। यानी हमारा एक्स का जो वैल्यू आया ट्वेंटी सेवन बाई टेन आ गया, ट्वेंटी सेवन बाई टेन आ गया। ये हमारा आंसर। आइए मैं इसका आंसर को मैच कराकर चेक करता हूँ कि आया है या नहीं आया है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर आंसर चेक कर लिया करो। तो आइए मैं आंसर को चेक कर लेता हूँ। आप लोग जब कहते हो तो कर लूँगा भाई। ट्वेंटी सेवन बाई टेन हमारा आंसर आ गया, ठीक है। I hope कि आप लोग को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, बहुत ही आसान है, ठीक है। अब इसका सेकंड क्वेश्चन क्या है, n by two. Second question को राइट करो, n by two, n by two minus three n by four minus three n by four plus five n, five n by six equal to twenty one, twenty one. Okay, अब देखो तो इस क्वेश्चन को मैं सॉल्व करता हूं। सबसे पहले ये देखो, यहाँ पर तो इस साइड में कुछ नहीं है ना, मतलब ये बेचारा अकेले है और ये एन वाला एक साथ है, तो इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो पहले आप इस इक्वेशन को राइट कर लो, n by two minus three n by four plus five n by six equal to twenty one. Okay, अब यहाँ देखो तो जब बीच में इक्वल का साइन रहता है तो यहाँ पर इम्प्लाइड का साइन देना जरूरी है। यहाँ देखो टू फोर सिक्स का एलसीएम लेंगे, टू फोर सिक्स का एलसीएम क्या होगा, उसके लिए मैं क्या करूँगा भाई, रफ पेज में जाऊंगा। आइए मैं रफ पेज में गया और टू फोर सिक्स का एलसीएम निकाल रहा। टू से करेंगे वन, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, आप तो नहीं कटेगा तो टू थ्री जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, इसका एलसीएम जो आएगा वो ट्वेल्व आएगा। क्या आएगा, ट्वेल्व। ओके, अब इसको डिवाइड करेंगे, टू सिक्स जा ट्वेल्व, सिक्स टाइम सिक्स से और एन से करेंगे, ये सिक्स एन हो जाएगा, माइनस इसको करेंगे फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो थ्री और थ्री से करेंगे ये नाइन एन हो जाएगा, प्लस इसको डिवाइड करेंगे टू टाइम्स टू और फाइव से करेंगे टेन एन हो जाएगा, इक्वल टू ट्वेंटी वन। अब देखो अब क्या करता हूँ, ये सिक्स एन और ten n, sixteen n, sixteen n में से नाइन जाएगा, क्या होगा, सिक्सटीन में से नाइन जाएगा तो क्या होगा, सेवन, क्या जाएगा, seven n by twelve equal to twenty one. देखो एक बात याद रखना, जब यहाँ पर नीचे में कुछ नहीं है ना तो आप वन लिख सकते हो, क्यों, क्योंकि आप किसी भी नंबर में वन से जब डिवाइड करोगे कोई फर्क नहीं पड़ता। ओके, तो मैंने वन से डिवाइड कर दिया। अब इसको मैं कर सकता हूँ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, अब मैं कर सकता हूँ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, वन और सेवन एन से करेंगे, सेवन एन हो गया, और ये ट्वेंटी वन इंटू ट्वेल्व कर देंगे, क्योंकि ट्वेंटी वन इसमें क्या जाकर करेगा भाई, मल्टीपल। तो यहाँ से seven n equal to twenty one और ट्वेल्व को क्या कर देंगे, मल्टीपल, तो क्या आएगा, ट्वेंटी वन और ट्वेल्व से मल्टीपल करेंगे, ये हो जाएगा फोर्टी टू, ये ट्वेंटी वन, ये टू, ये फाइव, ये two, two hundred fifty two, two hundred fifty two. अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ से एन इक्वल टू करूँगा तो two hundred fifty two by seven. अब देखो तो इसको डिवाइड कर दूंगा, रफ में जाऊंगा और टू हंड्रेड फिफ्टी टू में, टू हंड्रेड फिफ्टी टू में सेवन से डिवाइड करूंगा, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, और यहाँ से कितना आ जाएगा, आप फोर और ये टू, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, यानी थर्टी सिक्स टाइम्स में क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा, थर्टी सिक्स टाइम्स, यानी हमारा एन का जो वैल्यू आया थर्टी सिक्स आ गया। ठीक है, तो चलो अब मैं आंसर चेक कर लेता हूँ, क्या हमारा आंसर आया है या नहीं आया है। आइए आंसर के पीछे चलो, आंसर के पीछे आ गए हम लोग। देखो देखो, आ, नहीं आए, नहीं आए, आगे और है, और आगे है, नहीं नहीं पीछे है, आगे है, पीछे है, ठीक है ठीक है। देखो एन का जो वैल्यू आया थर्टी सिक्स आ गया। आप लोग को समझ में आया, बहुत अच्छा। चलो अब हम इसका थ्री नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। थ्री नंबर क्या है क्वेश्चन आपका, पहले क्वेश्चन को राइट करो। क्वेश्चन थ्री है कि x plus seven equal to, नहीं नहीं गलत लिख लिया ना, माइनस है, क्वेश्चन रॉन्ग हो गया। X plus seven minus eight x by three equal to seventeen by six minus five x by two. Okay, ये हमारा क्वेश्चन है। अब मैं इसको सॉल्व करता हूँ।
सबसे पहले क्या करेंगे, इस इक्वेशन को एक बार राइट करेंगे। X plus seven minus eight x by three equal to seventeen by six minus five x by two. बीच में इक्वल का साइन है तो यहाँ पर इम्प्लाइड का साइन देंगे। अब आगे बढ़ते हैं, ये एक्स है तो x minus eight x by three. अब ये माइनस एक्स वाला है ना, इसको इस साइड लाएंगे तो माइनस है तो क्या हो जाएगा प्लस, क्योंकि पलट जाता है, तो फाइव एक्स बाई टू हो गया। इक्वल में क्या है, सेवेंटीन बाई सिक्स है, और ये देखो ये सेवेंटीन मतलब इसके जैसा है ना, इसको भी इधर लेकर आएंगे, प्लस है इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा। यहाँ पर कुछ नहीं तो आप वन लिख सकते हो, क्योंकि किसी भी नंबर में वन से डिवाइड करने से कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ भी लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अब मैं क्या करता हूँ, वन थ्री टू का एलसीएम लेंगे, सिक्स हो जाएगा। इनको डिवाइड करेंगे सिक्स टाइम सिक्स और एक्स से करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स माइनस, इसको डिवाइड करेंगे टू टाइम्स टू और एट से करेंगे ये हो जाएगा सिक्सटीन एक्स प्लस, इसको डिवाइड करेंगे थ्री टाइम्स थ्री और फाइव से करेंगे फिफ्टीन एक्स हो गया, इक्वल टू सिक्स और वन का एलसीएम सिक्स, इसको डिवाइड करेंगे वन टाइम्स वन और सेवेंटीन से करेंगे सेवेंटीन माइनस, इसको डिवाइड करेंगे सिक्स टाइम सिक्स और सेवन से करेंगे फोर्टी टू। ओके, सबको बातें समझ में आ रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी को। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखो सिक्सटीन में से फिफ्टीन जाएगा, क्या आएगा माइनस एक्स, माइनस एक्स और सिक्स एक्स क्या होगा फाइव एक्स होगा, क्या होगा फाइव एक्स हो जाएगा, क्या हो जाएगा फाइव एक्स। समझ में आ रहा है बातें सबको, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है किसी को ना। चलो फाइव एक्स बाई सिक्स हो गया। अब इनको करेंगे फोर्टी टू में से सेवेंटीन को माइनस, क्योंकि प्लस और माइनस माइनस होता है। तो मैं क्या करता हूँ, रफ पेज लाता हूँ और फोर्टी टू में से सेवेंटीन को माइनस करना चाहता हूँ, कैरी लेगा तो यहाँ से फाइव हो जाएगा, थ्री हो गया, यहाँ से टू हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव, क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ओके, तो माइनस, क्योंकि ग्रेटर का साइन माइनस है तो माइनस रखेंगे, ट्वेंटी फाइव बाई ये सिक्स हो गया। अब इसको मैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देता हूँ, तो सिक्स और फाइव एक्स से करेंगे, ये हो जाएगा thirty x equal to twenty five को सिक्स से कर देंगे, तो ट्वेंटी फाइव को जब सिक्स से करेंगे तो कितना होगा, twenty four, one hundred, one hundred, one hundred fifty, one hundred fifty, और माइनस है तो माइनस रहेगा। एक्स में थर्टी क्या कर रहा है, मल्टीपल इक्वल के साइड जाएगा, डिवाइड कर देगा, minus one hundred fifty by thirty. Okay, अब थर्टी फाइव जा क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव जा थर्टी फाइव जा हो जाएगा क्या? हाँ थर्टी फाइव जा वन हंड्रेड फिफ्टी होता है और माइनस है तो रहेगा, तो एक्स का जो वैल्यू आया वो हमारा माइनस फाइव आ गया। चलता हूँ आंसर को चेक करता हूँ क्या आया है या नहीं आया है। सही बनाओगे तो आएगा ही, बिल्कुल आएगा। देखो x का वैल्यू माइनस फाइव आ गया, ठीक है, है ना सही? तो आप लोग भी अच्छे से बनाओ, सारे क्वेश्चन सही बनेंगे, ठीक है। क्वेश्चन फोर देखो, क्वेश्चन फोर क्या है कि x minus five divided by three equal to x minus three divided by five, okay. अब चलो यहाँ से इस क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ। सबसे पहले जो इक्वेशन गिवन रहता है उसको मैं राइट करूँगा, equal to x minus three by five. अब यहाँ पर तो कुछ करने लायक बन नहीं रहा है, तो मैं क्या करूँगा, डायरेक्ट इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दूंगा, ठीक है। बीच में इक्वल का साइन लगा था, यहाँ पर इम्प्लाइड का साइन लगेगा। चलो फाइव क्या करेगा, इन दोनों में मल्टीपल कर देगा, तो ऐसे मैं लिख सकता हूँ कि five into x minus five equal to a three जाकर किन में मल्टीपल करेगा, तो three into x minus three हो गया। अब यहाँ से देखो फाइव और एक्स से करेंगे फाइव एक्स, फाइव और फाइव से करेंगे twenty five equal to three और एक्स से करेंगे थ्री एक्स, थ्री और थ्री से करेंगे नाइन, ओके। अब यहाँ से देखो जो एक जैसा है ना उसको एक साथ कर लेंगे, तो फाइव एक्स को फाइव एक्स और ये प्लस थ्री एक्स इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, और ये माइनस नाइन है और ये माइनस इधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब यहाँ देखो तो फाइव एक्स में से थ्री एक्स जाएगा, ये आएगा two x equal to twenty five और माइनस नाइन क्या होगा, ट्वेंटी फाइव और माइनस नाइन सिक्सटीन हो जाएगा। एक्स में टू क्या कर रहा है, मल्टीपल, इक्वल में जाएगा तो डिवाइड कर देगा। अब इसको डिवाइड कर दो, टू एट जा सिक्सटीन, यानी एक्स का जो वैल्यू आएगा एट आएगा। आप जाइए आंसर चेक करिए, आ जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर भी हमारा कंप्लीट हो गया, ठीक है। क्वेश्चन फाइव देखिए क्या है। क्वेश्चन फाइव बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा सा लगता है कठिन है, लेकिन आप लोग को इतना इजी बताऊंगा कि आप कोई भूल नहीं पाओगे। Three t minus two by four, okay, minus two t plus three by three equal to two by three minus t, okay. ये क्वेश्चन है। अब देखो मैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करूंगा, बहुत ही आसान मेथड से। सबसे पहले इस इक्वेशन को एक बार राइट करेंगे, three t minus two by four minus Two t plus three by three equal to two by three minus t. Okay, अब देखो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले जो टी वाले हैं ना उनको एक साथ कर लेता हूँ, ठीक है। तो देखो ये है three t minus two by four minus two t plus three by three equal to, यहाँ पर कुछ नहीं तो हम वन लिख सकते हैं, तो थ्री और वन का एलसीएम थ्री हो गया। इनको डिवाइड करेंगे वन टाइम्स वन और टू से करेंगे टू माइनस, इसको डिवाइड करेंगे थ्री, थ्री और टी से करेंगे थ्री टी हो गया। ओके, अब देखो मैं क्या करता हूँ, अच्छा एक मिस्टेक हो गया है। मिस्टेक क्या हुआ भाई कि इस टी को एक साथ मतलब टी वाले के साथ करना है ना, इस स्टेप को काट दो, सॉरी कमेंट में गलत कमेंट मत कर देना इसके लिए, ठीक है ना, थोड़ा सा काट कट कर लो, मैथ में होते रहता है, ठीक है। सबसे पहले क्या करो, three t minus two by four minus two t plus three by three, और ये माइनस टी है ना, इसको इस साइड लाएंगे तो क्या हो जाएगा, plus t equal to two by three. यहाँ पर कुछ नहीं तो हम वन लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब फोर थ्री और वन का एलसीएम लेंगे तो क्या होगा, ये हो जाएगा ट्वेल्व। क्या होगा, ट्वेल्व। इसको डिवाइड करेंगे फोर टाइम्स या थ्री टाइम्स, थ्री और इससे कर देंगे दोनों मल्टीपल, तो ऐसे कर सकता हूँ कि three into three t minus two minus, इनको डिवाइड करेंगे फोर टाइम्स फोर और इन दोनों से मल्टीपल कर देंगे तो four into two t plus three plus है तो प्लस, इसको डिवाइड करेंगे ट्वेल्व टाइम्स ट्वेल्व और टी से करेंगे ट्वेल्व टी हो गया equal to two by three, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देता हूँ। ये जो थ्री है ना सब में मल्टीपल करेगा, तो इसको कैसे लिखूंगा भाई, तो पहले ऐसे कर लो और बड़ा ब्रैकेट लगा दो, और ये थ्री है तो थ्री और ये थ्री टी माइनस टू, इस थ्री को मैंने बाहर कर दिया देखो, और बाकी मैं ये सब लिख रहा हूँ। Minus four two t plus three plus twelve t, और यहाँ से ब्रैकेट को बंद कर देंगे, इक्वल टू ट्वेल्व जाकर टू से करेगा तो ट्वेंटी फोर हो गया, इसमें आ गया। अब आइए बड़ा ब्रैकेट रखेंगे, थ्री को इससे करेंगे तो नाइन टी हो जाएगा, माइनस थ्री को टू से करेंगे सिक्स हो जाएगा, माइनस फोर को टू से करेंगे एट टी होगा, माइनस प्लस माइनस ट्वेल्व हो जाएगा, अब प्लस एट ट्वेल्व टी equal to twenty four. Okay, अब क्या करता हूँ, ध्यान देना, इस थ्री को थ्री रहने देते हैं। ये देखो नाइन टी और twelve T, twenty one T हो गया, और उसमें से ये एट टी घट गया। तो देखो नाइन और एट, ये हमारा कितना वन टी और एट थर्टीन टी आ जाएगा। मतलब इसको ऐड करोगे ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में से एट जाएगा, थर्टीन आ जाएगा। ये माइनस ट्वेल्व और माइनस सिक्स माइनस एटीन हो जाएगा, इक्वल टू ट्वेंटी फोर। अब क्या करूं, अब इस थ्री को मल्टीपल कर दो इन थ्री को, तो थर्टीन थ्री जा thirty nine T minus eighteen three जा fifty four equal to twenty four. अब यहाँ से देखो thirty nine T equal to twenty four और माइनस इधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा। यहाँ से thirty nine T equal to इनको ऐड करेंगे तो क्या four four eight five two seven. यहाँ से टी इक्वल टू करेंगे तो क्या होगा seventy eight by thirty nine. तो यहाँ से टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू टाइम्स में डिवाइड हो जाएगा, तो टी का वैल्यू टू आ गया। देखो कितना बड़ा सा है लेकिन बहुत आसान है, ध्यान से बनाओगे तो। चलो आंसर इसका भी चेक कर लेता हूँ, क्या आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा। बनाएंगे सही तो आंसर आएगा ही, ऐसा थोड़ी है कि आंसर नहीं आएगा, गारंटी के साथ आएगा मेरे भाई। देखो टी का वैल्यू टू आ गया, टी का वैल्यू टू आ गया। चलो अगला क्वेश्चन सिक्स, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है सिक्स। सिक्स भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछे जाता है सिक्स वाला, ठीक है। क्या है, M minus M minus one by two equal to one minus M minus two by three, ठीक है। ये क्वेश्चन है। सबसे पहले क्या करेंगे, जो एम वाला पार्ट है ना उनको एक साथ कर लेंगे, ठीक है। पहले क्या करेंगे, इस इक्वेशन को एक बार राइट करेंगे कि M minus M minus one by two equal to one minus M minus two by three. यहाँ से ये एम है minus M minus one by two और ये माइनस इधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, इसको प्लस कर दिया M minus two by three, ठीक है, इक्वल टू वन। ओके, अब आपको सर बीच में जो माइनस ये नहीं होगा, देखो ये एक साथ है, ब्रैकेट के साथ है, मतलब एक दोनों साथ में है, तो ये सिर्फ साइन चेंज होता है, ठीक है, वो दोनों साथ में इसलिए नहीं हुआ। अब इसका यहाँ पर एम, यहाँ पर कुछ नहीं तो वन ले सकता हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो वन टू थ्री कैल्शियम सिक्स हो जाएगा। इसको डिवाइड करेंगे सिक्स और एम से करेंगे सिक्स एम, माइनस इसको डिवाइड करेंगे थ्री टाइम्स तो यहाँ आ गया थ्री और एम माइनस वन है तो एम माइनस वन इसको दोनों से मल्टीपल कराएँगे अगले स्टेप में। इसको डिवाइड करें टू टाइम्स टू से और दोनों से मल्टीपल करा देंगे तो two into m minus two हो गया इक्वल टू वन। अब मैं आगे बढ़ाता हूँ तो सिक्स एम इसको थ्री से करेंगे तो three m minus minus plus three, इसको करूँगा तो two m minus minus plus four equal to, यहाँ पर कुछ नहीं तो वन लिख सकते हैं, और सिक्स और वन से करेंगे तो सिक्स हो जाएगा, और वन से इतना से करें तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो मेरा इतना आ गया। सिक्स एम में से थ्री एम जाएगा तो थ्री एम आ गया, थ्री एम और टू एम फाइव एम, और ये थ्री और माइनस फोर ये माइनस वन आ जाएगा इक्वल टू सिक्स। ठीक है, बातें समझ में आ रही है? कोई तो प्रॉब्लम नहीं है ना किसी को? चलो कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी को, सबको बातें समझ में आ रही है। तो यहाँ से फाइव एम इक्वल टू हो जाएगा सिक्स और ये माइनस इधर जाएगा तो प्लस, यहाँ से फाइव एम इक्वल टू ये हो जाएगा सेवन, तो एम इक्वल टू करेंगे तो सेवन बाई फाइव। अब चलो देखता हूँ कि हमारा आंसर आया है या नहीं आया है। बनाओगे सही तो आंसर आएगा ही आएगा, ऐसा हो नहीं सकता कि कोई आंसर ना आए, सारे आंसर आएगा भाई। ठीक है, सही से बनाओ आंसर आएगा सेवन बाई फाइव। ओके, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर कौन सा है भाई? नेक्स्ट सेवन क्या बोला है? Simplify and solve the following linear equation. वही सेम क्वेश्चन है, लेकिन दोबारा इसको लिखना पड़ा इसको, ठीक है। वो थोड़ा डिवाइड फ्रैक्शन का था, ये बिना फ्रैक्शन का है, तो आसान होगा, ठीक है, बहुत ही आसान होगा। Question number seven, three into t minus three equal to five two t plus one. Okay, ये क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन को मैं सॉल्व करता हूँ। सबसे पहले जो इक्वेशन दिया है ना उसको मैं लिखूंगा, three t minus three equal to five two t plus one. अब मैं क्या करता हूँ, इस थ्री को टी से करेंगे थ्री टी होगा, थ्री को माइनस थ्री से करेंगे नाइन, फाइव को टू से करेंगे टेन टी, फाइव को वन से करेंगे फाइव। ओके, यहाँ से देखो ये थ्री टी और ये प्लस इक्वल के साइड आएगा तो माइनस टेन टी होगा, और ये फाइव और ये प्लस माइनस इधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा। यहाँ से जब इसको माइनस करोगे तो कितना होगा, माइनस सेवन टी हो जाएगा और ये हो जाएगा फोर्टीन।
तो यहाँ से टी इक्वल टू करोगे तो फोर्टीन बाई माइनस सेवन, इसको डिवाइड कर दो टू टाइम्स में, यानी माइनस आ जाएगा। टी का जो वैल्यू आया वो हमारा माइनस टू आ गया। चेक कर लो इसका आंसर आया है या नहीं आया है, चेक कर लेता हूँ। देखो माइनस टू आया है। देखो सही से बनाओगे तो आंसर आएगा ही आएगा। एट नंबर देख लो, एट नंबर क्वेश्चन है कि fifteen y minus four minus two y minus nine y minus nine plus five y plus six equal to zero. Question सही है। चलो अब मैं इसको बना देता हूँ। लॉन्ग देखने में लग रहा है लेकिन बहुत ही आसान है, ठीक है। सबसे पहले क्या करोगे, सबसे पहले आ, इस इक्वेशन को राइट करोगे, fifteen y minus four minus two y minus nine plus five y plus six equal to zero. यहाँ से फिफ्टीन को वाई से करेंगे, फिफ्टीन वाई, फिफ्टीन को फोर से करेंगे सिक्सटी, टू को वाई से करेंगे टू वाई, माइनस टू को माइनस नाइन से करेंगे एटीन, प्लस फाइव को वाई से करेंगे फाइव वाई, फाइव को सिक्स से करेंगे thirty equal to zero. Okay, अब यहाँ से देखो फिफ्टीन वाई में से टू माइनस करेंगे तो थर्टीन हो जाएगा, थर्टीन और फाइव को ऐड करेंगे तो एटीन वाई हो गया, ठीक है। अब यहाँ देखो ये थर्टी है और ये माइनस सिक्सटी है, तो ये होगा माइनस थर्टी, माइनस थर्टी और एटीन और फोर्टी एट हो जाएगा, माइनस फोर्टी एट हो जाएगा इक्वल टू जीरो। यहाँ से eighteen y equal to minus कर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, यहाँ से y इक्वल टू क्या होगा फोर्टी एट बाई एटीन। अब इसको करो तो आ, इसको मैं करता हूँ सिक्स थ्री जा एटीन और इसको सिक्स से एट टाइम्स में, यानी y का जो वैल्यू आ जाएगा एट बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। सही है ना, सही है कि नहीं? चलो आंसर एक बार चेक करता हूँ। सही इक्वेशन होगा तो आंसर सही आएगा, गलत तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। क्या है टू पॉइंट टू ना, टू पॉइंट टू का eight number two by three है। ओ माई गॉड, ये तो गलत हो गया। हम लोग का एट बाई थ्री आया है। पता है कहाँ पर मिस्टेक हुआ होगा? पहले क्वेश्चन को मिलाओ, कहीं तो क्वेश्चन गलत नहीं है ना। Y minus four minus two y minus nine plus five y plus six, ठीक है।
हम लोग मिस्टेक कहाँ किए हैं? पहले इनको मल्टीपल करके चेक करेंगे, सही है, इसको मल्टीपल किए सही है, इसको भी किए सही है, हाँ यहाँ गलत है, माइनस टू और माइनस नाइन, देखो माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो ये प्लस एटीन हो जाएगा, ठीक है, ये हम लोग का मिस्टेक था। तो सिक्सटी और एटीन को ऐड करेंगे तो कितना होगा, फोर्टी एट, और फोर्टी एट में से माइनस सिक्सटी जाएगा तो क्या आएगा, ये आएगा हम लोग का माइनस ट्वेल्व आ जाएगा। क्या आ जाएगा, माइनस ट्वेल्व। थोड़ा सुधार कर लो, मिस्टेक हो गया, ठीक है ना। अब ये ना कि कमेंट बॉक्स में सर गलती कर रहे तो वो बीच में ऐसा मत बोलना, ठीक है, होता है मैथमेटिक्स से मिस्टेक हो गया। देखो एक छोटी सी मिस्टेक पूरा आंसर गलत, इसलिए आप लोग को नहीं करना, इससे सीखो। ये माइनस ट्वेल्व है ना, इधर आएगा तो प्लस ट्वेल्व हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। अब इसको सिक्स थ्री जा ट्वेल्व, सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन और सिक्स टू जा ट्वेल्व, यानी ऊपर टू, ऊपर टू और नीचे थ्री हमारा आंसर हो जाएगा। सुधार कर लो, ठीक है। चलिए nine number, nine number question क्या है आपका। नाइन नंबर तो बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग है भाई, बट कोई नहीं, बहुत ही आसान है। नाइन नंबर क्या है, three into five Z minus seven minus two nine Z minus eleven equal to four eight Z minus thirteen minus seventeen. Okay, ये क्वेश्चन है, ध्यान से देखो, लॉन्ग है, डरो नहीं, ठीक है। पहले इस इक्वेशन को एक बार राइट करेंगे कि three five Z minus seven minus two nine Z minus eleven equal to four eight Z minus thirteen minus seventeen. पहले इनको मल्टीपल करेंगे, फाइव को थ्री से क्या होगा, फिफ्टीन जेड हो जाएगा। थ्री को सेवन से करेंगे माइनस ट्वेंटी वन, टू को नाइन से करेंगे माइनस एटीन जेड, टू को माइनस माइनस टू को माइनस इलेवन से करेंगे तो ये हो जाएगा इलेवन टू जा twenty two, minus minus plus twenty two हो गया, इक्वल टू एट को फोर से करेंगे थर्टी टू जेड, थर्टीन को फोर से करेंगे ये हो जाएगा fifty two equal minus seventeen है तो माइनस सेवेंटीन, ठीक है। हमने इसको सारे को मल्टीपल कर लिया। अब जेड वाला एक साथ रखेंगे तो ये फिफ्टीन जेड, ये माइनस एटीन जेड, और ये प्लस आएगा तो minus twenty two Z equal to ये माइनस फिफ्टी टू, ये माइनस सेवेंटीन, और ये माइनस इधर आएगा तो प्लस ट्वेंटी वन, और ये प्लस इधर आएगा तो माइनस ट्वेंटी टू।
अब देखो यहाँ से देखो एटीन में से फिफ्टीन जाएगा तो थ्री आएगा, माइनस थ्री, माइनस थ्री और थर्टी टू, ये हो जाएगा माइनस थर्टी फाइव जेड। ये देखो यहाँ से माइनस ट्वेंटी टू में से ट्वेंटी वन जाएगा तो माइनस वन आएगा, माइनस वन और से minus seventeen, minus eighteen, minus eighteen और फिफ्टी टू को ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा माइनस सेवेंटीन। ओके, अब यहाँ से जेड इक्वल टू कर देंगे तो माइनस सेवेंटीन और ये माइनस थर्टी फाइव जा करके डिवाइड कर देगा, minus minus plus thirty five to जा सेवेंटी, यानी जेड का जो वैल्यू आएगा टू आ जाएगा आंसर। आंसर एक बार इसका भी मैच करा लेते हैं, क्या हमारा आंसर आया है या नहीं आया है। आएगा, थोड़ा सा कहीं पर वो मिस्टेक हो जाता है ना, तो कभी कभी मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। कंफर्म है कि आएगा, ठीक है। चलो last question ten number, ten question क्या है, zero point two five, zero point two five into four F, four F minus three equal to zero point zero zero five ten F, ten F minus nine. Okay, ये क्वेश्चन है। अब देखो तो इस क्वेश्चन को मैं कैसे बनाऊंगा, बहुत ही आसान है, ऐसा नहीं कि बहुत कठिन है, बहुत ही आसान है, ठीक है। देखो सबसे पहले क्या करूंगा, इनको एक इस, ए, जो इक्वेशन गिवन रहता है उनको लिख लेता, लिख लेता हूँ। Four F minus three equal to zero point zero five और टेन एफ माइनस नाइन। इनको मल्टीपल करो, जीरो पॉइंट टू फाइव को फोर से करेंगे तो कितना होगा, आइए मैं इसको मल्टीपल करके चेक कराता हूँ आप लोगों को। जीरो पॉइंट टू फाइव को फोर से मल्टीपल कराना है, ठीक है। फोर फाइव जा ट्वेंटी, कैरी टू, फोर टू जा एट और टेन, कैरी वन, फोर और जीरो, जीरो और वन, वन। देखो यहाँ से टू डिजिट के बाद डिसमल है ना, तो यहाँ से भी टू डिजिट के बाद डिसमल लगा देंगे, यानी वन पॉइंट, मतलब देखो पॉइंट के बाद जीरो का वैल्यू नहीं होता है तो यानी वन आ जाएगा, क्या आएगा वन, और एफ है तो वन एफ हो जाएगा, ठीक है। माइनस ट्वेंटी फाइव को थ्री से करोगे तो जीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव आ जाएगा। ये देखो इनको करोगे जीरो पॉइंट जीरो फाइव को, जीरो पॉइंट जीरो फाइव को टेन से कर दो, ये जीरो जीरो जीरो, ये जीरो नहीं वन से और फाइव से करेंगे five, zero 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 five zero zero, two digit के बाद डिसमल है ना, तो टू डिजिट के बाद डिसमल लगा देंगे, यानी ये आ जाएगा zero decimal five zero, F है तो एफ माइनस इसको करेंगे तो जीरो पॉइंट फोर्टी फाइव आ जाएगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, ध्यान देना, ये एफ है और एफ है, दोनों को एक साथ कर लेंगे तो वन एफ और ये प्लस इधर आएगा तो minus zero point five zero F हो जाएगा, और ये माइनस है जीरो पॉइंट फोर फाइव और ये माइनस इक्वल साइड जाएगा तो प्लस हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव। अब देखो वन एफ में से zero point zero five minus करेंगे तो क्या होगा, देखो यहाँ पर वन एफ आया था ना पहले, वन एफ, वन एफ का मतलब क्या है, ये वन पॉइंट जीरो जीरो का पॉइंट के बाद जीरो का वैल्यू होता नहीं है, और इनको क्या करना है, माइनस करना है, तो जीरो पॉइंट फाइव जीरो को माइनस करेंगे तो ये जीरो और यहाँ से फाइव और ये जीरो वन तो इधर कैरी दिया था ना, तो क्या बच जाएगा जीरो, यानी जीरो पॉइंट फाइव जीरो आ जाएगा। वन एफ में से इतना माइनस करेंगे तो zero point five zero F आ जाएगा। और ये देखो सेवेंटी फाइव में से फोर्टी फाइव को ऐड करेंगे तो क्या होगा, सेवेंटी फाइव में से फोर्टी फाइव करो तो जीरो और यहाँ से थ्री हो जाएगा ना, फोर थ्री, हाँ थ्री हो जाएगा, ये थ्री हो गया, ठीक है। अब यहाँ से क्या करता हूँ, एफ इक्वल टू कर देता हूँ, ठीक है। एफ इक्वल टू करोगे तो क्या होगा, thirty by zero point thirty है, zero point thirty, zero point thirty by zero point five zero. ये देखो डिसमल डिसमल कैंसिल, यानी हमारा एफ का जो वैल्यू आया, एफ का जो वैल्यू आया थर्टी बाई फिफ्टी आ गया, जीरो जीरो भी कैंसिल, यानी एफ का final answer three by five आ गया। अब देखो डिसमल में सब दिया था ना, तो इनको भी डिसमल में चेंज कर दूंगा। एफ इक्वल टू थ्री में फाइव से डिवाइड कर देंगे, थ्री में फाइव से डिवाइड कर दो, नहीं जा रहा है ना तो जीरो दशमलव ले सकते हो, जब डिवाइड नहीं होता है तो जीरो डिसमल ले सकते हो, तो यहाँ पर एक जीरो बैठा सकते हैं। अब फाइव सिक्स जा थर्टी, यानी जीरो पॉइंट सिक्स आ जाएगा, जीरो पॉइंट सिक्स आपका आंसर। अब जाइए और आंसर मिलाइए, क्या आपका आंसर आया है या नहीं आया है। आइए तो जीरो पॉइंट सिक्स आया हुआ है। तो इसी के साथ हमारा ये टू पॉइंट टू कंप्लीट होता है। और यदि आप लोग चाहते हो कि ऐप के थ्रू हमें ऑल एट क्लास की मैथ पढ़ सके, तो आप लोग Carb Academy Eng को डाउनलोड करके वहां से अपना कोर्स खरीद सकते हो। मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में पूरा एट क्लास की मैथ कंप्लीट करा दी जाएगी। वहां पर न्यू बैच स्टार्ट है, ठीक है, ऐप पर, इस ऐप पर, ओके। यदि आपको नहीं ज्वाइन करना आ रहा है तो इस नंबर पर कॉल भी करके सर से बात कर सकते हो कि कैसे ज्वाइन करना है। और साथ में यदि आपको फ्री ऑफ, फ्री में मतलब बिल्कुल फ्री में एक भी रुपया नहीं देना चाहते हो और आप चाह रहे हो कि सर हमें नोट्स दे दो, तो जानते हो कहाँ मिलेगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए और उस लिंक पर क्लिक करिए, सारे नोट्स आप लोगों को मिल जाएगा। जल्दी जाइए नोट्स को देखिए, क्योंकि ज़्यादा देर लगाने से कोई प्रॉफिट है नहीं, ठीक है। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर भी करिएगा। Thank you so much.